आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी से बनने वाला बहुत ही यूनिक, डिफरेंट और हेल्दी ब्रेकफास्ट, जिसे हम घर के बिल्कुल आसान से सामानों के साथ में बना रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। यदि रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलना और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करना भी ना भूलना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पर मैंने एक कप के समथिंग सूजी ली है। ये जो बारीक वाली सूजी है वह मैंने यहाँ पे ली है। यदि बारीक वाली सूजी अवेलेबल नहीं है तो आप यहाँ पे मिक्सर में ग्राइंड भी कर सकते हैं और फिर उससे आप यूज़ कर सकते हैं। आधा कप दही डाला है और आधा कप के समथिंग पानी। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे और फिर हम इसे यहाँ पे 15 मिनट्स के लिए ढक के रख देते हैं। तो चलिए 15 मिनट्स हो चुके हैं, हम इसे चेक कर लेते हैं। और ये आप देख ही सकते हैं सूजी यहाँ पे कितनी ड्राई हो चुकी है, सारा पानी सूजी ने एब्जॉर्ब कर लिया है। थोड़ा थोड़ा सा पानी हम डालते हुए जो इडली इडली के फॉर्म वाला जो बैटर होता है उसी फॉर्म में हमें बैटर को यहाँ पे बना के रेडी करना है। थोड़ा सा नमक मैंने डाला है स्वाद अनुसार, अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बैटर बन के रेडी हो चुका है। आप देख ही सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी। फिर इस टाइप से मैंने ले ली है छोटी छोटी सी कटोरियाँ, तो आप यहाँ पे इस टाइप की कटोरी भी ले सकते हैं। इन्हें हम ऑयल से अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेते हैं। तो ये सारे मैंने अच्छी तरीके से यहाँ पे ऑयल से ग्रीस कर लिया है। फिर हम बैटर में डाल रहे हैं आधा चम्मच के समथिंग इनो, ऊपर से थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। हल्के हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे और फिर हम दो से तीन चम्मच के समथिंग यहाँ पे बैटर फिलअप कर देंगे इन कटोरियों में। ऊपर से हल्का सा हम इसे खाली रखेंगे ताकि ये अच्छी तरीके से फूल पाए। सारे फिलअप हो चुके हैं तो चलिए हम इसे स्टीम कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा हल्का सा टेप कर देती हूँ इसे। तो स्टीम के लिए मैंने इस टाइप से यहाँ पे पहले से ही पेन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, रिंग को प्लेस कर दिया है, फिर प्लेट को यहाँ पे प्लेस कर दिया है और फिर हम टेन मिनट्स के लिए इसे स्टीम होने देंगे। जब तक हम यहाँ पे टोमेटो करी की तैयारी कर लेते हैं तो यहाँ पे मैंने ले लिया दो चम्मच के समथिंग ऑयल, आधा चम्मच सरसों डाला है, आधा चम्मच के समथिंग जीरा है और एक चौथाई छोटा चम्मच के समथिंग मेथी दाना, दो सूखी लाल मिर्च हैं, कुछ कड़ी पत्ते हैं। हल्का सा फ्राई होने देंगे। और फिर मैंने यहाँ पे लिया है एक प्याज बारीक कटा हुआ, इसे भी हल्का सा हम फ्राई होने देते हैं। और फिर मैंने यहाँ पे लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच के समथिंग, थोड़ा सा इसे भी हिला लेते हैं। और फिर हम यहाँ पे डाल रहे हैं टमाटर। तो ये मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जो बारीक कटे हुए हैं, इसे भी हम यहाँ पे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर कुछ मसाले यहाँ पे डाल देते हैं, जैसे स्वाद अनुसार नमक डाला है, एक चम्मच के समथिंग धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच के समथिंग हल्दी और एक चम्मच के समथिंग लाल मिर्च पाउडर। इन मसालों को हमें अच्छी तरीके से फ्राई करना है। हल्का हल्के हाथों से हम हिलाते रहेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं और फिर हम इसे टू मिनट्स के लिए लो फ्लेम पे यहाँ पे ढक के रख देते हैं। तो चलिए टू मिनट्स हो चुके हैं, हम इसे चेक कर लेते हुए आप देख ही सकते हैं टमाटर यहाँ पे सॉफ्ट हो चुके हैं, मसाले भी अच्छी तरीके से यहाँ पे फ्राई हो चुके हैं। तो इसी टाइम पे हम यहाँ पे ऐड करें एक चम्मच के समथिंग मूंगफली के दाने का पाउडर और एक चम्मच के समथिंग सांभर मसाला। इसे हम थोड़ा सा हल्का हल्का सा हिला लेते हैं और फिर यहाँ पे डाल देते हैं पानी। तो यहाँ पे डेढ़ कप की समथिंग मैं पानी का यूज़ कर रही हूँ। डिपेंड करता है आप टोमेटो करी जो पतली खाना पसंद करते हैं या हल्का सा गाढ़ी आप खाना पसंद करें। तो मैं यहाँ पे मीडियम बना रही हूँ। थोड़ा सा मैंने ऊपर से नींबू का जूस ऐड करा है, आधा नींबू का जूस। और नींबू के जूस को बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं गुड़। थोड़ा सा ऊपर से मैंने यहाँ पे डाला है धनिया पत्ती। और ये हमारी टोमेटो करी रेडी हो चुकी है और ये आप देख ही सकते हैं लुक वाइज कितनी टेस्टी लग रही है। चलिए अब हम जो स्टीम के लिए हमने कटोरियाँ रखी थी वह हम चेक कर लेते हैं और ये आप देख ही सकते हैं ये बिल्कुल क्लीन निकला है नाइफ़, मीन्स ये अच्छी तरीके से स्टीम हो चुका है। थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद में हम नाइफ़ की हेल्प से हल्का सा इसे साइड से रिमूव करते हैं हल्का सा, और फिर हम हल्का सा इसे टेप कर लेते हैं। और ये आप देख ही सकते हैं ये अच्छी तरीके से यहाँ पे निकल चुका है और ये कितना फ्लफ़ी बना है, बिल्कुल सॉफ्ट बना है, फ्लफ़ी बना है। आप देखने से ही लग रहा होगा आपको। तो ये सारे मैंने यहाँ पे निकाल के इस तरीके से रेडी कर लिए। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से प्लेट में इसे सर्व कर लिया है। मैं आपको कट करके बता रही हूँ, ये इतने सॉफ्ट और ये खाने में इतने टेस्टी है, आप सोच भी नहीं सकते। बिल्कुल नया है, यूनिक है, different recipe है। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई हो। यदि रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलना, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं फिर से हाजिर होती हूँ, तब तक के लिए thank.